हेलो गाईज एक और नई वीडियो में आ गया हो तो snapdragon ने अनाउंस कर दी अपने तीन नए प्रोजेसर जो की है snapdragon का 720G, snapdragon का 662 और snapdragon का 460 इन तीनों के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे यहाँ पर दोस्तों तीनों के तीनों जो है वोग नविक सपोर्ट करते हूं यह क्या होता है इस सुरों के साथ कॉलकॉम शेद्ज नियिदी का नविडियो में सपोर्ड़ेर है वा इन तीनों प्रोजेसर में सपोर्ड़ है अब बात कर लेते हैं, यहाँ पर Snapdragon 720G की Eye Texture के बारे में, तो यह जो बना हो, 8nm प्रोसेस पर बना है, जो फिन फाइट प्रोसेस होता है, उस पर बना है 8nm की प्रोसेस पर, और इसकी जो कोर्स की बात करें, तो OctaCore का प्रोसेसर है, जिसमें आपको 2 कोर्स मिलते है, Cryo के 465 जो की Cortex A76 पर बेस्ट है, जिनका Clock Frequency है 2.3 GHz, और बाकी की जो 6 कोर्स हैं, यहाँ पर Cryo के 465 वाले हैं, जो की यहाँ पर बेस्ट है Cortex A55 पर और यहाँ पर जिनका Clock Frequency है 1.8 GHz, इसके अदर GPU की बात करें तो आपको 618 GPU मिल जाएगा, और बात करें तो आपको Hexagon 692 वाला 5 जनरेशन AI engine मिलेगा, मतलम AI capabilities की बढ़ जाएगी, साथ साथ इसमें आपको Camera Support की बात करें तो आपको Single 192 Megapixel का Camera Support मिलेगा, और यहाँ पर आपको Video Capture मिलेगा, Front Camera यहाँ पर मैंशन नहीं किया गया, और अब बात करें, इसमें 4G मिलेगा, आपको 5G नहीं मिलेगा, और आपक आपको कोई भी 5G नहीं मिलना रहा, क्योंकि यह Budget category में आने वाला है processor, साथ इसमें Charging की बात करें तो आपको Quick Charge 4 Plus का यहाँ पर Support मिल जाएगा, इसके अंदर आपको बाकी यहाँ पर Wi-Fi 6 मिल जाएगा, इसके अंदर Bluetooth 5.1 मिल जाएगा, और बाकी सारे Features मिल जाएगे, तो काफी अधा Powerful लग रहा है, और काफी अधा Efficient भी लग रहा है, तो दोस्तों बात करें दूसरे processor की, जो कि है Snapdragon 662, तो आपको Snapdragon 662, जो successor मिलेगा, Snapdragon 660 का, और इसकी जो Price Range हो सकती है, 9 से यहाँ पर 11,000 के बीच में, यह वाला processor आ सकता है, कोई भी Smartphones के अंदर, तो आप बात कर सकता है, Snapdragon 662 की आई टेक्चर के बारे में, तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा 11,000 का प्रोसेसर, और इसका जो processor है, वो OctaCore का प्रोसेसर है, तो आपको 4 इसमें High Performing Core मिल जाएंगे, और 4 आपको Efficiency वाले Core मिल जाएंगे, जहाँ पर Core होंगे, वो Cryo के 260 वाले Core होंगे, और यहाँ पर जो Clock Frequency होगी, यहाँ पर 2 GHz की इसके अंदर होगी, यहाँ पर GP की बात करोंगे, तो यहाँ पर GP आपको Adreno 610 मिलेगा, तो यहाँ पर ज्यादा कुछ खास नहीं है इसके अंदर, और यहाँ जो AI की बात कर रहे तो Hexagon 686 इसके अंदर मिलेगा, इसे Memory Type आपको LPD 3DDR3 और 4 दोनों supported है, और यहाँ पर up to up 8GB तक इसमें RAM डाल सकते हैं, यहाँ पर आपको same to same इसमें भी 4G मिल जाएगा, और यहाँ दोस्तों केमरा की बात करें इसके अंदर, तो सिंगल केमरा आपको फ्रेंड में 25MP का सपोर्ट करता है, बैक में 48MP का सपोर्ट करता है, और 3.0 का सपोर्ट मिल जाएगा, साथे अपमे Bluetooth version इसके अंदर 5 मिल जाएगा, और इसके अंदर आपको Wi-Fi 2.4 GHz और 5 GHz पर मिल जाएगा, और अब बात करें Snapdragon 460 के बार में, तो यहाँ पर Snapdragon 460 है, वो successor है, यहाँ पर Snapdragon 450 का, और यह जो processor आ सकता है, वो 5 से 8000 के बीच के इसके अंदर आ सकता है, तो काफी दे एंट्री लेवल का processor यहाँ पर लॉंच कर दिया है, अब बात कर लेते हैं, इसके आई टेक्चर और processor की डिजाइन के बार में, तो इस तो processor बना हुआ हुआ, 11 Nm की technology बना हुआ है, और इसमें आपको 8 core processor मिल जाता है, जो की यहाँ पर आठो cores जहें, वो cryo के 240 वाले cores है, 2.3 gigaards पर, इसमें GPU की बात करूँ, तो यहाँ पर जीपी आपको Adreno का 610 GPU मिल जाता है, जो की 662 में सेम मिलता है आपको, और इसमें आपको RAM support की बात करो, तो LPDDR4X की RAM support मिलेगी, अब टू यहाँ पर 8GB तक की सके RAM support मिलेगी, इसमें camera support क तो यहाँ पर camera support मिल जाएगा, इसके अंदर 25MP सिंगल camera support और 16MP 16MP dual camera support, और यहाँ पर आपको triple camera support भी मिलेगा इसके अंदर, और इसमें बात करूँ, तो यहाँ पर आपको Wi-Fi भी मिल जाएगा, जो की 2 gigaards पर 5 gigaards, तो यहाँ पर modem आपको मिल जाएगा, वो X11 का modem मिल जा दोस्तो यही जो 3 processor थे, वो launch कर दिया है, और Indian technology के साथ भी launch किया, जो की नेविक है, यहाँ पर जो GPS वे टेकनलोजी, तो दोस्तो आपको कैसे लगे है, ज़रू से comment करके बताना, और चैनल को like कर दिजिए, ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए, और यहाँ पर मुझे Instagram पर ज़रूर फॉलो करना, मैं लिंक देदूँगा अपने description में,